जी हां दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भारत चीन के बॉर्डर से निकलकर सामने आ रही है। भारत और चीन के सैनिक एक बार फिर से भिड़ चुके हैं और ये सैनिकों की जो भिड़ंत हुई है, ये सैनिकों की भिड़ंत लगातार दो रातों तक चलती रही है। आज भारतीय भारतीय सेना ने इसका खुलासा करते हुए मीडिया के सामने बातें रखी हैं कि उनतीस और तीस अगस्त की रात तक जो सैनिक हैं, सैनिक आपस में भिड़ रहे थे और इसी के साथ ही ये बड़ी खबर निकली सामने आई है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 500 से हजार की संख्या में चीनी सैनिकों ने भारत की टेरिटरी में घुसने का प्रयास किया था और इसी के चलते उनतीस अगस्त की रात को भारत की सेना ने प्योंगयांग लेक के दक्षिणी इलाके की ओर उन चीनी सैनिकों को रोकते हुए उनके ऊपर धावा बोल दिया और उनतीस से तीस अगस्त की रात तक जो मारपीट की घटना है, मारपीट की घटना चलती रही है। और दोस्तों, इस घटना में भारतीय सैनिकों ने चमगादड़ चीन के जबाड़े तोड़ दिए हैं और इसी जबाड़े टूटने के बाद जो चमगादड़ चीन है अपनी औकात पर वापस आया और एक बार फिर से वापस लौट चुका है। दोस्तों, अब देखना होगा कि आखिरकार चीन के सैनिक इसके बाद क्या हरकतें करते हैं, लेकिन चीन के सैनिकों की झड़प ये दिखाती है कि चीन के सैनिक एक बार फिर से भारत के साथ दो दो हाथ करना ही चाहते हैं। हालांकि अभी जो सैनिकों के साथ झड़प हुई थी, उस झड़प के बाद जो चीनी सैनिक मरे थे, उन चीनी सैनिकों की गिनती बताने सकते भी चीन ने मना कर दिया था और एक बार फिर से अपने सैनिकों का ताबूत बनाने के लिए भारत की सेना से टकराने के लिए चीनी सैनिक तैयार हैं। दोस्तों, चीनी सैनिकों को आप क्या कहना चाहेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जल्द से जल्द लिखें। इसी के साथ आपकी जानकारी के लिए आगे और बताएं कि इस इलाके में जो भारत की पकड़ है, भारत की पकड़ सबसे ज्यादा मजबूत है, क्योंकि यहां पर हमारे फाइटर जेट एकदम फुल पोटेंशियल के साथ धावा बोल सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ चीन का रुख देखा जाए तो चीन यहां पर बहुत कमजोर है। यही कारण है कि चीन सरफेस टू एयर मिसाइलें यहां पर तैनात कर रहा है। आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दें कि इस इलाके की इस घटना के बाद जो वहां वहां पर एक हाईवे है, हाईवे को भी खाली कराया जा चुका है और सिविलियन के लिए हाईवे पर गतिविधि रोक दी गई है, क्योंकि अगर यहां पर झड़प बढ़ती है और फाइटर जेटों की एक चहल चहलकदमी बढ़ती है तो यहां पर भारत की सेना को यहां पर हाईवे खाली कराने की भी जरूरत है। और दोस्तों, इससे आप समझ सकते हैं भारत चीन बॉर्डर पर तनाव किस हद तक पहुंच गया है। और दोस्तों, ये खबरें अब निकली हैं तो इसकी चर्चा ना सिर्फ भारत में होगी बल्कि दुनिया के मीडिया में भी होगी। इसी के साथ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताएं कि इस झड़प के बावजूद भी भारतीय सैनिकों ने एक भी गोली का इस्तेमाल नहीं किया है। हालांकि होना चाहिए था कि भारतीय सैनिकों ने चीन के जबाड़े तोड़ने के साथ साथ चीन के सैनिकों पर एक गोली भी चला देनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये चमगादड़ चीन जो है कभी भी मानने वाला नहीं है। आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में राय जल्द से जल्द लिखें। और इसी के साथ ही आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दें कि आज इस घटना के बाद वर्ल्ड मीडिया का भी ध्यान भारत चीन के मुद्दों पर भड़क चुका है और इसी के साथ जैसे ही रिएक्शन आएगा हम आपको सूचित करेंगे। लेकिन इसी के साथ जो चीन है बातचीत की टेबल पर अब इसका चर्चा कर रहा है कि आखिरकार उनतीस और तीस की अगस्त की रात को जो झड़प हुई है उस झड़प को एक बार फिर से कैसे सुलझाया जाए। हालांकि तीन महीने से बातचीत हो रही है और तीन महीने से बातचीत खत्म नहीं होने के बावजूद भी बारह से पंद्रह हजार फीट की ऊंचाई पर जिस तरह से सैनिक भिड़े हैं, उसके बाद तनाव एक बार फिर से अपने चरम पर पहुंच गया है। और अब दोस्तों हालात और भी खराब होंगे। सर्दियों का महीना आने वाला है, सर्दियों के महीने में वहां पर हालात और भी खतरनाक हो जाते हैं और अगर वहां पर झड़प थोड़ी सी भी होती है तो वहां पर दोनों ही तरफ के सैनिकों का नुकसान बहुत बड़ी संख्या में होगा।